हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ गाजर और हरी मिर्च का मिक्स अचार। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम गाजर ली है, जिसका छिलका उतारकर इस तरह से लंबे टुकड़ों में काट लिया है। छिलका निकालने के साथ ही हम अंदर का सफ़ेद वाला हिस्सा भी इस तरह से निकाल देंगे। आप चाहें तो गाजर को लंबे टुकड़ों की जगह गोल आकार में भी काट सकते हैं। 50 ग्राम ली है हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने इस तरह से दो भाग में काट लिया है और इसका बीजा निकाल दिया है। थोड़ा सा अदरक लिया है। अदरक को भी छिलका निकाल कर इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो अदरक को स्किप कर सकते हैं। तीन नींबू का रस लेंगे। सबसे पहले ये दो चम्मच तेल लिया है मैंने, इसे गर्म होने के लिए रख देते हैं। तेल गर्म हो चुका है, इसमें से इस तरह से धुआँ निकलने लगेगा तो हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और अब तेल को हम रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। एक साफ बर्तन में गाजर, हरी मिर्च और अदरक को डाल लेंगे। साथ में ही डालेंगे एक बड़ी चम्मच सौंफ। ये मोटी सौंफ है, इसे मैंने हल्का दरदरा सा पीस लिया है। चार चम्मच ली है राई की दाल। राई की दाल इस तरह से पीसी हुई और साफ मार्केट में आसानी से मिल जाती है। एक चम्मच डालेंगे नमक। एक पिंच डाल रही हूँ हींग। तीन बड़े नींबू का रस, इसे मैंने छान लिया है। साथ में ही तेल डाल लेंगे। तेल ठंडा होने पर डालें, गरम तेल बिल्कुल नहीं डालना है। आधा छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखें, अचार में नमक हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना चाहिए, ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नींबू का रस अगर ज़्यादा होगा तो ये हरी मिर्च और गाजर को गलने में आसानी देगा। आप भी अचार अगर इसी रेसिपी से बनाएंगे तो अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और लंबे समय तक ये ख़राब भी नहीं होता है। अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर एक चम्मच विनेगर डाल सकते हैं, उससे भी अचार ख़राब नहीं होता है। मैंने यहाँ पर विनेगर नहीं डाला है क्योंकि मेरा अचार लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है और वैसे भी ये अचार बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगा। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।